नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल Sanatan Dharm Ka Sansar में। कैसे हो? आशा करती है आप सभी लोग ठीक हो। मित्रों, इस दुनिया में हर व्यक्ति कठोर परिश्रम करता है। हर व्यक्ति केवल यही चाहता है कि उसके जीवन में किसी भी तरह की कोई परेशानी ना आए, उसका परिवार हमेशा सुखी जीवन जिए। इसलिए धन का संचय करके वह अपने परिवार को सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य प्रदान करना चाहता है। लेकिन ऐसा होता नहीं है। ऐसा करने से कड़ी परिश्रम करने के बाद भी उस चीज़ की प्राप्ति नहीं हो पाती है, जिससे आपकी इच्छा खत्म हो जाती है। लेकिन मित्रों, आप आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। और आप भी कड़ी परिश्रम करते हैं या मेहनत करते हैं, आप चाहते हैं कि उसको पूरा फल आपको प्राप्त हो और आपका भगवान भोलेनाथ जी को आज जो सात चीज़ें हम बताएंगे उसमें से केवल एक चीज़ भी आप चढ़ाएंगे, अगर ऐसा करेंगे तो यकीन मानिए सारी मनोकामना पूरी हो जाएगी। जीवन में सारी परेशानी अपने आप ही खत्म हो जाएगी। आपको जो भी मनोकामना है वह जरूर पूरी होगी। दोस्तों, हम आपको जिन सात चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं उससे आपको सही समय पर सही साधना के साथ सही क्रिया में अनुसार भगवान भोलेनाथ जी को अर्पित करना है। क्योंकि वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि अगर आप प्रतिदिन पूजा नहीं करते तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप जब भी पूजा करें तो नियम के अनुसार करें और ठीक क्रियाओं के अनुसार करें, अन्यथा आपकी एक गलती से भगवान आपके ऊपर क्रोधित हो सकते हैं। इसलिए मित्रों, आपको इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहना चाहिए और ध्यान से सुनते रहे। मित्रों, वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको रोजाना ऐसे ज्ञानवर्धक जानकारी मिलती रहे। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है शिवा पुराण में लिखी गई, जिसका प्रत्येक व्यक्ति को भगवान को अर्पित करना चाहिए। जल। दोस्तों, अगर आप नियमित रूप से प्रत्येक सोमवार भगवान भोलेनाथ को जल अर्पित करते हो तो आप भगवान शिव मंदिर में जाकर या फिर अपने घर में शिव जी को जल अर्पित करते हो, यकीन मानिए निश्चित रूप से घर में मौजूद जितनी भी नकारात्मक शक्ति है अपने आप दूर हो जाती है। घर में सकारात्मक ऊर्जाओं का डेरा बन जाता है। माना जाता है कि भगवान भोलेनाथ को जल अर्पित करने से आपकी कृपा दृष्टि पड़ने से ही जिस घर में तमाम प्रकार की समस्या है अपने आप ही दूर हो जाती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश होती है, जिससे घर में बरकत होने लगती है। अगर आपको प्रत्येक सोमवार भगवान शिव को जल अर्पित करते हो तो यकीन मानिए महादेव जी विशेष आशीर्वाद आपको अर्पित होगा। दूसरी चीज, भगवान भोलेनाथ जी को जो चढ़ाना है बेलपत्र। मित्रों, शायद आपको यह बात नहीं जानते हो, जब भी भगवान भोलेनाथ जी सृष्टि के कल्याण के लिए विष को ग्रहण किया था तब भगवान भोलेनाथ ने बेलपत्र, धतूरा और भांग दिया गया था, जिसके धारण करने से भगवान भोलेनाथ बहुत ज़्यादा ही शीतलता महसूस हुई थी, जिसके बाद बेलपत्र को बहुत ही ज़्यादा शुभ माना गया है। कहा जाता है बेलपत्र का वृक्ष या बेलपत्र भगवान भोलेनाथ वास करते हैं। बेल वृक्ष पर माता पार्वती जी का भी वास माना जाता है। कोई भी व्यक्ति अगर बेल वृक्ष के सामने सही नियम अनुसार पूजन साधना कर लेता है, उसे व्यक्ति को भगवान भोलेनाथ जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। और कोई व्यक्ति अगर भगवान भोलेनाथ को नियमित प्रत्येक से सोमवार दिन बेलपत्र चढ़ाता है तो निश्चित रूप से तमाम प्रकार की समस्याएं अपने आप ही दूर हो जाती है। लेकिन इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि बेलपत्र चढ़ाते समय बेलपत्र बिल्कुल भी कटे फटे नहीं होने चाहिए। जब भी आप भगवान भोलेनाथ जी को बेलपत्र अर्पित करें तो तीन पत्र वाले बेलपत्र होने चाहिए। अगर आप ऐसा करते हो तो यकीन मानिए आपका दुर्भाग्य भाग्य में बदल जाएगा। तीसरी चीज, अरकंडे का फूल। जैसे कि आप सबको जानते हो, अरकंडे का फूल बहुत ज़्यादा शुभ माना गया है। अगर आप कठोर परिश्रम करते हो, आपके पीछे आपका दुर्भाग्य पड़ गया है, जिसकी वजह से आपको कोई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। और ऐसे अगर आपको दुर्भाग्य सौभाग्य में बदलना है तो आपको लगातार ग्यारह सोमवार तक भगवान भोलेनाथ को अरकंडे का फूल अर्पित करना होगा। अगर आप भगवान भोलेनाथ जी को अरकंडे का फूल चढ़ाते हो निश्चित रूप से, तो आपका भगवान भोलेनाथ ऐसी कृपा प्राप्त होगी जिससे आपको दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। चौथी चीज़ है धतूरे का फूल। मित्रों, वैसे तो धतूरे का फूल बड़ी आसानी से कहीं पर भी मिल जाता है। अक्सर आपने अपने घर के आसपास फूल देखा होगा, लेकिन आप इस फूल को अनदेखा कर दिया होगा। लेकिन बता दें, धतूरे का फूल तांत्रिक दृष्टि से और आयुर्वेदिक दृष्टि से उत्तम पौधा माना गया है। कहा जाता है धतूरे का फूल जो होता है वह कई प्रकार की बीमारियों के जड़ से खत्म करता है, बहुत ज़्यादा सहायता करता है। धतूरे का फूल अगर लगातार ग्यारह सोमवार तक भगवान भोलेनाथ को चढ़ा दीजिए तो आपकी मनोकामना जो भी होगी वह तुरंत ही पूरी हो जाएगी। इसके अलावा अगर भगवान भोलेनाथ को भांग चढ़ाने जा रहे हो तो आपको पुजारी से परमिशन जरूर लेना चाहिए। बिना पुजारी की राय से आपको भोलेनाथ को भांग नहीं चढ़ाना चाहिए। बहुत से लोग भगवान भोलेनाथ को भांग चढ़ाते बहुत ही शुभ माना गया है, लेकिन पुजारी की अनुमति के बिना आपने भगवान भोलेनाथ को भांग मत चढ़ाइए। मित्रों, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है, पूजा का सही तरीका कोई भी हो तो साधना सही होनी चाहिए, अन्यथा आपको भगवान का क्रोध भी झेलना पड़ सकता है। इसलिए जब भी आप भगवान भोलेनाथ जी को भांग चढ़ाए तो उससे पहले पुजारी की राय जरूर लीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको नौकरी की प्राप्ति हो जाए, चाहते हैं कि व्यापार में बिजनेस में गति ग्रो करे, तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, ध्यान से सुनिए। इसके लिए आपको एक साधारण सा प्रयोग बताया गया है। अगर आप सावन के में भगवान भोलेनाथ को दूध चढ़ाते हैं, यकीन मानिए आपको हर मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। मित्रों, हमारे साथ ऐसा होता है हमें दुर्भाग्य के कारण नौकरी नहीं मिल पाती, बिजनेस सही ढंग से नहीं चल पाता। अगर आप सावन के सोमवार में भगवान भोलेनाथ को प्रत्येक सोमवार दूध चढ़ाते हैं तो मान लीजिए ऐसे से आपको मनोकामना पूरी हो जाएगी। वह संतान की प्राप्ति, मनोकामना, नौकरी की प्राप्ति या फिर बिजनेस के प्राप्ति के लिए प्रत्येक ग्यारह सोमवार आप सावन के महीने में दूध चढ़ाते हैं तो आपकी जो भी मनोकामना है वो पूरी हो जाएगी। आपको भगवान भोलेनाथ को चंदन जरूर चढ़ाना चाहिए। शायद आपने ये बात बिल्कुल भी नहीं जानते होगी कि भगवान भोलेनाथ को चंदन का तेल लगाते हैं। अगर भगवान भोलेनाथ जी को चंदन चढ़ाया जाता है तो चंदन का दान किया जाता है। यकीन मानिए मित्रों, आपके भौतिक सुख साधनों की प्राप्ति होगी और जीवन में इतना सुख आएगा कि जिसे बारे आपको ने सोचा भी नहीं होगा। आप भी जो कार्य करेंगे उस कार्य में निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। इसलिए मित्रों, आपको जो जो चीज़ हमने बताई है आप भगवान भोलेनाथ को वैसे अर्पित करना चाहिए, ऐसे आपके जीवन में धन धान्य होगा। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी नवी वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।